नमस्कार भारत। आज मेरा विषय बहुत ही गहन और बहुत ही आवश्यक है कि धन जीवन में बहुत ज़्यादा मात्रा में या अथाह मात्रा में कैसे आकर्षित किया जा सकता है, या जो बहुत बड़े सफल लोग होते हैं उनके जीवन में बहुत बड़ी मात्रा में धन कैसे आता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो लास्ट तक देखिएगा, तब आपको समझ में आएगा। और हाँ, पीछे के वीडियोस को बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड्स, आपको पता है जब हम जन्म लेते हैं तो हमारे पास दो तरह की बॉडी होती है। एक होती है फिजिकल, जिसे भौतिक शरीर कहते हैं, और दूसरी होती है cosmic body या आत्मा, जिसे हम कॉस्मोस से जोड़ते हैं। हमारी जो आत्मा होती है वो cosmic body होती है, जो प्रकृति से परे इस ब्रह्मांड से जुड़ती है। इस ब्रह्मांड से जुड़कर ही हम जीवन में कुछ भी आकर्षित कर सकते हैं, क्योंकि ब्रह्मांड में जो देते हैं वही लौट के आता है। लेकिन लोगों को पता नहीं, लोग समझते हैं कि धन का जीवन में आकर्षण सिर्फ कठिन श्रम या बहुत ज्यादा मेहनत करने से होता है, जबकि आप बड़े-बड़े अमीर लोगों को देखिए, वो कठिन श्रम बहुत कम करते हैं, जबकि उसकी जगह क्या करते हैं, मानसिक श्रम करते हैं। मानसिक यानी मेंटल श्रम। मेंटल का मतलब होता है कि मन से धन के विषय में अच्छे विचार रखना, अच्छा सोचना, अच्छा महसूस करना। यानी जब आपकी आत्मा धन से भरी हुई होती है, मन में आपके धन के विषय में अच्छे विचार होते हैं, तब आपके जीवन में धन का आकर्षण होता है। यस फ्रेंड्स, ये बहुत ही गूढ़ विषय है और बहुत ही सरल विषय भी। आप जो भी किताबें उठा के देख लीजिए, चाहे law of attraction की या कुछ भी, ये दुनिया में आपने बिना जाने भी सुना होगा। कितने ही ऐसे मिलेनियर्स बिलियनियर्स हैं जिन्होंने, चाहे भले उनकी एजुकेशन भी ज्यादा नहीं है, तब भी उनके जीवन में अथाह धन कैसे है, क्योंकि वो इस कला को जानते हैं कि जीवन में धन को आकर्षित कैसे किया जा सकता है। वो ये जानते हैं कि धन का निर्माण बाहर नहीं बल्कि आपके ही अंदर होता है, क्योंकि हर व्यक्ति जो जन्म लेता है वो भले ही अपने कार्मिक अकाउंट के अनुसार छोटे घर या बड़े घर में पैदा हो, यह तो उसका पिछला कर्म है, पिछले जन्मों का संचित कर्म, जिसे प्रारब्ध कहते हैं। अपने प्रारब्ध के अनुसार ही वह जन्म लेता है या ईश्वर उसे उस घर में भेजते हैं। लेकिन उसके बाद हर व्यक्ति को समान रूप से ईश्वर ने शक्ति दी है कि वह अपनी आत्मा, अपनी जो सबकॉन्शियस माइंड है उसका यूज करके धन आकर्षित कर सकता है। लेकिन लोग ये जानते ही नहीं कि धन वास्तव में अवचेतन में बनता है, ना कि शारीरिक श्रम से। लोग समझते हैं कि धन के लिए बेहद कड़ी मेहनत करनी पड़ती है, जबकि जो बहुत बड़े-बड़े लोग हैं वो बहुत कम फिजिकल वर्क करते हैं। यदि फिजिकल वर्क करने से किसी को बहुत ज्यादा मात्रा में धन मिलता तो रिक्शे वाले, रेहड़ी वाले, मजदूरी करने वाले जो कठिन श्रम करते हैं, बेहद कठिन, उनके पास बहुत धन होता।
होता जस्ट उसका उल्टा है। होता क्या है, जो बड़े बड़े लोग आराम से एसी रूम में बैठे रहते हैं और आराम से काम करते हैं, बड़े बड़े लग्जरी वाली कारों में घूमते हैं, बड़े बड़े बंगलों में रहते हैं, वो क्या करते हैं? क्या कभी आपने उनको ऐसे ठेला चलाते या वजन उठाते या उस तरीके का काम करते देखा? नहीं देखा होगा। अंबानी जी को कभी आपने देखा है कि वो बहुत कठिन श्रम कर रहे हैं? यस करते हैं, लेकिन वो होता है मेंटल एक्शन। मेंटल रूप से वो काम करते हैं, ना कि फिजिकल रूप से। यानी धन का निर्माण मेंटली होता है। जब आप धन जीवन में चाहते हैं तो सबसे पहले उसको आपको अपने मन में सोचना है, धन के विषय में अच्छे विचार रखने हैं और धनी लोगों के भी विषय में, क्योंकि जब आप अच्छे विचार रखेंगे तभी आप abundance के रास्ते खोलेंगे। जब तक आप बड़े लोगों से, जो अमीर लोग होते हैं, उनसे नफरत करते हैं, घृणा करते हैं या उनके विषय में गलत बोलते हैं, जैसे कि ये लोग बहुत लूटते हैं, बहुत लूट रहे हैं, या हमेशा देखो तो ये फालतू के नखरे करते हैं, बहुत दिखावा करते हैं, जबकि वो ऐसा नहीं करते हैं। बड़े लोग बहुत हम्बल होते हैं और वो अपनी वेल्थ को अप्रिशिएट करने के लिए जो काम करते हैं, दिखाते हैं, चाहे वो शादियों में खर्चा हो या उनकी लाइफ स्टाइल ऐसी होती है जहां पैसा खर्चते हैं, तो वो एंजॉयमेंट करते हैं, क्योंकि धन कमाया ही किस लिए उन्होंने, ताकि जीवन में आनंद प्राप्त कर सकें। क्योंकि अंततः जो आत्मा का स्वरूप है, मूल स्वरूप, वो पैदा भी होती है आनंदमयी, लेकिन बाहरी स्वरूप में यानी बाहरी वातावरण में जो बिलीफ मिलते हैं, जैसे जैसे हम बढ़ते जाते हैं उसके अनुसार हम नेगेटिव होते जाते हैं, गलत सोचने लगते हैं, जबकि वास्तव में आत्मा का स्वरूप आनंदमयी है। तो यानी हमको खुश रहना है, तो खुश रहने के साथ साथ ही धन के विषय में अच्छे विचार रखना है। अच्छा धन, ज्यादा धन आप जीवन में चाहते हैं तो कभी भी अमीर लोगों की बुराई ना करें। जब आप धन चाहते हैं तो धन को हमेशा अप्रिशिएट करें, चाहे वो दूसरे के पास ही है, उसको देखकर खुश हों जैसे कि वो आप ही के पास है। क्योंकि आपकी जो फिजिकल बॉडी में जो आपकी आत्मा है, जो cosmic body है, वो ये नहीं जानती कि आप दूसरों के विषय में कह रहे हैं या अपने विषय में। आप दूसरों के विषय में भी अच्छा महसूस कर रहे हैं तो उसको मैसेज यही जाता है कि आप अपने लिए अच्छा सोच रहे हैं और अपने लिए तो आपको अच्छा सोचना ही है। लेकिन सिर्फ ऐसा नहीं है कि थोड़ी देर आपने सोचा अच्छा और फिर उसके बाद फिर गलत सोचने लगे। जैसे कि 24 घंटे होते हैं, आपने पता चला 1 से 2 घंटे, 3 घंटे भी, 4 घंटे भी धन के विषय में बहुत अच्छा सोचा, बाकी के बचे हुए समय में नेगेटिव हो गए, नेगेटिव भाषा बोली, नेगेटिव सोचा, नेगेटिव देखा, बोला, तो फिर क्या होगा? फिर आपके साथ कभी भी अच्छा धन के विषय में नहीं होगा, फिर आपके जीवन में अथाह मात्रा में धन नहीं आ सकता, क्योंकि ज्यादा समय आपने किसको दिया? आपने नेगेटिव चीजों को दिया। यानी कि आपको जीवन में ज्यादा मात्रा में धन आकर्षित करने के लिए हमेशा ही, हर समय ही धन के विषय में अच्छा सोचना है। उसके साथ ही विश्वास रखना, प्रतीक्षा करना। कई बार हम सोचते हैं बस यूं ही रातों रात हमने law of attraction के वीडियोस देखे, कुछ बहुत सोच लिया, अरे हम इतने दिन से सोच तो रहे हैं, साल भर से, 6 महीने से, 3 महीने से, 2 महीने से, किसी के जीवन में तो फटाफट धन का बटन ऑन हो जाता है। और अचानक से आपने चमत्कार होते हुए देखा होगा कि कई कई ऐसे कंगाल लोग भी एकदम से धनी हो जाते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने ब्रेन का यूज करना सीख लिया। लेकिन कई लोग जीवन भर नहीं हो पाते हैं उतनी ही सोच लेके, क्योंकि उन्होंने सोच बढ़ाई ही नहीं है। जैसे जीवन जीते हैं वैसे ही जीवन जी के चले भी जाते हैं। तो कुल मिला के यह है कि आपको अपना बटन ऑन करना है। किस चीज का बटन? सोच का बटन। अच्छी चीजों के विषय में सोचना, धन के विषय में अच्छा फील करना, अच्छा महसूस करना, धनी लोगों के भी विषय में अच्छा बोलना। जब आप इस तरीके से करेंगे तो धन के मार्ग निश्चित रूप से खुलने लगते हैं। इसके साथ ही धन को जब खर्चें, बहुत खुश होकर के खर्चें, 1 रुपया भी खर्चें, 1000 भी खर्चें, तो ये ना सोचें कि आपका पैसा जा रहा है, बल्कि आप सोचें ये तो Money का सर्कुलेशन है, आ ही जाएगा लौट के। जब आप खुश होकर मुद्रा को खर्चते हैं तो मुद्रा समझती है मुझे प्रेम करता है, क्योंकि Money एक एनर्जी है। जब आप जैसी उसको एनर्जी देंगे अपने विचारों से, ठीक वैसी ही एनर्जी के रूप में वो वापस सर्कुलेट होके आएगी, यानी नए नए मार्ग खुलेंगे, उन पर एक्शन लेना है। इसके साथ ही Money के लिए आप होपोनोपोनो प्रेयर कर सकते हैं। दान देना सीखिए, जितना गिविंग करेंगे उतना ही लौट करके आएगा। ये कुछ धन के नियम हैं जो अपनाने चाहिए। इसके साथ ही गलत अभी तक आपने कुछ भी बोला हो धन के विषय में तो माफी मांग लीजिए, होपोनोपोनो प्रेयर कीजिए। होपोनोपोनो प्रेयर करके आपने जो धन के विषय में गलत सोचा है उसके लिए माफी मांग सकते हैं और जीवन में बहुत बड़े बड़े मार्ग आकर्षित कर सकते हैं धन के। जोर नहीं लगाना है, प्रतीक्षा करनी है, समय का वेट करना है। जैसे कि एक छोटा बच्चा है, वो चाहता है उसके मूछे आ जाएं। कुछ बच्चे होते हैं ना, कहते हैं देखो पापा मेरे मूछे नहीं आई। जब बच्चे थोड़े से बड़े हो जाते हैं तो उसको अगर आपने दूध पिलाया, मूछे बन गई, तो क्या वो मूछे दूध वाली असली है? नहीं ना, वो तभी आएंगी जब उसका समय होगा। ठीक इसी तरीके से आप धन की भी प्रतीक्षा कर सकते हैं। आज चाहे आपकी जो भी करंट सिचुएशन है, आप हमेशा abundant feel करें खुद को, तो आपके जीवन में abundance ही आएगी। और आपने अगर लैकिंग भेजी ब्रह्मांड में, मन से सोचा कि अरे पैसा तो नहीं है, फिर क्या होगा, धन नहीं है मेरे पास, तो फिर आप वही वाइब्रेशन भेज रहे हैं और वही आकर्षित होके आएगी। तो धन के इस राज को आप जान गए होंगे कि आपको स्वयं को फील करना है, महसूस करना है कि आप बहुत धनी हैं और निश्चित रूप से सही समय पर ईश्वर आपको मार्ग दे देगा और आपके जीवन में अथाह धन आ सकता है। और यही राज बड़े-बड़े लोग जानते हैं, वो चिंता नहीं करते हैं, वो सोचते नहीं हैं कैसे कहाँ से आएगा, बस वो अच्छा फील करते हैं, अच्छा सोचते हैं और उनके मार्ग और उनके जीवन में बहुत सारे मार्ग बन जाते हैं कि धन आने लगता है। इसी तरह आपके भी जीवन में आ सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। पता नहीं किसकी ज़िंदगी में कौन सा वीडियो काम आ जाए। Thank you मेरे इस चैनल पर बने रहने के लिए, इस वीडियो पर बने रहने के लिए तहे दिल से शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार भारत।